नमस्कार दोस्तों, देश भर में लगातार बढ़ते Coronavirus cases को देखकर लोग वैक्सीन्स के पीछे भाग रहे हैं, लेकिन एक तरफ हमें खबर में सुनने को मिलता है कि कुछ वैक्सीन से Blood Clotting के केसेस सामने आए, कुछ बहुत ही जानलेवा और खतरनाक साइड इफेक्ट्स हमें देखने को मिले हैं। और दूसरी तरफ हम ऐसे केसेस देखते हैं जहां पर लोगों ने वैक्सीन ली लेकिन फिर भी उन्हें कोविड नाइनटीन हो गया। जाहिर सी बात है, यह सब देखकर आपके मन में सवाल उठेगा कि क्या मुझे वैक्सीन लेनी भी चाहिए। आइए इन्हीं सवालों को आंसर करने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में। सीधा साइड इफेक्ट्स की बात करते हैं। Blood Clotting वाले हानिकारक साइड इफेक्ट्स जो हमने देखे हैं वो हमें AstraZeneca Oxford वाली वैक्सीन में देखने को मिले हैं। आज के दिन दुनिया में सौ से ज्यादा देश इस वैक्सीन का इस्तेमाल करने लग रहे हैं। इंडिया में दो मेन वैक्सीन इस्तेमाल करी जा रही है, कोवैक्सीन और Covishield. Covishield यही AstraZeneca वाली वैक्सीन है। तो शुरुआत में जब इस वैक्सीन को टेस्ट किया जा रहा था कोई बड़े हानिकारक साइड इफेक्ट सामने नहीं आए, लेकिन जब इसका इस्तेमाल किया जाने लगा तो पहले केसेस इस डेंजरस साइड इफेक्ट के नॉर्वे में देखने को मिले। चार हेल्थ वर्कर्स जिनकी उम्र पचास साल से कम थी, उनके अंदर Blood Clotting हुई इस वैक्सीन को लेने के बाद और लो प्लेटलेट काउंट्स देखने को मिले। अब Blood Clotting दोस्तों काफी हानिकारक चीज हो सकती है अगर वो आपके ब्रेन जैसी जगहों पर होए तो आपके ब्लड फ्लो को ब्लॉक कर सकती है, जिससे कि आपकी डेथ हो सकती है। इन चार में से दो हेल्थ वर्कर्स की डेथ हो गई ब्रेन हेमरेज की वजह से, बाकी दो को हॉस्पिटलाइज किया गया और इसके बाद सिमिलर केसेस देखने को मिले डेनमार्क में जहां एक औरत की मौत हो गई, और इटली में जहां एक इंसान की मौत हो गई, और यू के में भी सात ऐसी डेथ्स देखने को मिली। इन सारे केसेस को देखकर कई कंट्रीज ने एक टेम्पररी बैन लगा दिया इस वैक्सीन के इस्तेमाल पर। डेनमार्क पहली कंट्री थी जिसने AstraZeneca वैक्सीन का यूज टेम्पररीली सस्पेंड कर दिया। उसके बाद आइसलैंड और नॉर्वे ने भी ऐसा ही किया। इन कंट्रीज ने कहा कि हम एज अ प्रिकॉशनरी मेजर इस वैक्सीन को अभी इस्तेमाल करना बंद कर रहे हैं जब तक और डेटा सामने नहीं आ जाता कि ये एक्चुअली में इसके साइड इफेक्ट्स कितने हानिकारक हैं और कितना ज्यादा लोगों को इससे रिस्क पहुंचता है। आज के दिन कई मेडिकल ऑर्गेनाइजेशंस ने इस इशू को डिटेल में स्टडी किया और हमारे पास ठोस डेटा अवेलेबल है कि एक्चुअली में इससे कितना रिस्क है। European medicine agency E M A का कहना है कि जो Blood Clotting का रिस्क है इस वैक्सीन से वो है one out of hundred thousand cases. मतलब अगर इस वैक्सीन को एक लाख लोग लगाएंगे तो उनमें से एक ऐसा केस निकल सकता है जिसमें Blood Clotting देखने को मिले। तो ये जो रिस्क है ये वेरी रेयर रिस्क है। ब्रिटिश हेल्थ रेगुलेटर के डेटा के अकॉर्डिंग ये रिस्क और भी ज्यादा कम है। उन्होंने कहा है कि ये रिस्क एक्चुअली में one out of two hundred fifty thousand cases है। अब आपको शायद सुनने में लगेगा कि नहीं, ये फिर भी काफी ज्यादा रिस्क होता है, मतलब एक लाख में से एक ऐसा केस निकलेगा, लेकिन आप इसे बाकी चीजों से कंपेयर करिए। किसी भी इंसान के लिए ऑन एवरेज एक कार एक्सीडेंट में मरने का रिस्क है approximately one out of five hundred. किसी का डूब के मरने का रिस्क है one out of one thousand. और ये जो one out of one lakh का रिस्क है ना, ये उतनी ही प्रोबेबिलिटी होती है दोस्तों जितनी प्रोबेबिलिटी है कि आप किसी के मोबाइल नंबर के आखिरी पांच डिजिट गेस करके तुक्का मार के बता दो। तो ये मैं आपको अंदाजा दिलाना चाह रहा हूं दोस्तों कि जब हम वेरी स्मॉल रिस्क कहते हैं तो एक्चुअली में कितना वेरी स्मॉल है ये। इसीलिए दोस्तों इन सारी मेडिकल ऑर्गेनाइजेशंस ने रेकमेंड किया है कि इस वैक्सीन को इस्तेमाल करते रहना चाहिए, क्योंकि जो Coronavirus से मरने का रिस्क है वो कहीं ज्यादा है एज कंपेयर टू वैक्सीन के मरने के रिस्क से। लेकिन इसके बावजूद भी कुछ कंट्रीज ये रिस्क भी नहीं लेना चाहती। Germany, France, Spain, Italy, Portugal, Netherlands, Australia, Canada, इन सारी कंट्रीज ने AstraZeneca का वैक्सीन का इस्तेमाल करना अब बंद कर दिया है एक सर्टेन एज ग्रुप से नीचे। ये एज ग्रुप है फिफ्टी टू सिक्सटी इयर्स के बीच। जर्मनी में जैसे सिक्सटी ईयर्स से कम उम्र के लोगों के लिए AstraZeneca अब नहीं मिलेगी। आप पूछोगे अब इन्होंने एज लिमिट क्यों सेट कर दी? इसके पीछे रीजन ये है दोस्तों कि एक और चीज जो इन सारी ऑर्गेनाइजेशंस ने रिसर्च करके पाई वो ये है कि ये जो Blood Clotting का रिस्क है ये यंगर लोगों के लिए ज्यादा है एज कंपेयर टू ओल्डर लोग। मुझे भी सरप्राइजिंग लगा, लेकिन ये साइड इफेक्ट यंग लोगों पे ही ज्यादा दिखता है दोस्तों। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया ने रेकमेंड किया है कि जिन लोगों की उम्र पचास साल से कम है वो AstraZeneca की जगह दूसरी वैक्सीन्स लेना प्रेफर करें। ब्रिटेन ने भी कहा है जिन लोगों की उम्र तीस साल से कम है वो AstraZeneca की जगह दूसरी वैक्सीन्स लें। अब अगर हम इंडिया पे आए दोस्तों तो हमारी सरकार ने कहा है कि अभी तक कोई भी Blood Clotting का केस पूरे देश में नहीं देखने को मिला है। मुझे ये चीज बड़ी अनबिलीवेबल सी लगती है कि पूरी दुनिया में हमें Blood Clotting के साइड इफेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं इस वैक्सीन से, लेकिन इंडिया में जहां पर इतनी सारी वैक्सीन लोगों को लगाई गई वहां पर कोई भी केस नहीं देखने को मिला। सरकार के दिए गए डेटा पर पता नहीं कितना भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि सरकार अक्सर डेटा को छुपा कर रखती है। लेकिन इन एनी केस एक्सपर्ट्स और साइंटिस्ट का कहना है कि इस वैक्सीन को इस्तेमाल करते रहना चाहिए, स्पेशली इंडिया जैसी कंट्रीज को जहां पर Coronavirus cases इतनी तेजी से ऊपर बढ़ रहे हैं, वहां पर इस वैक्सीन को इस्तेमाल करना बेनिफिशियल ही होगा देश के लिए एज कंपेयर टू कि हम इसे ना इस्तेमाल करें इस छोटे से रिस्क के डर से। तो ये तो हो गई साइड इफेक्ट्स की बात। बाकी जो वैक्सीन्स हैं फाइजर, मोडर्ना और कोवैक्सीन, उनमें अभी तक कोई भी ऐसे हानिकारक साइड इफेक्ट्स नहीं देखने को मिले हैं, अभी तक नहीं मिले। वैसे तो चांसेस हैं कि आगे भी नहीं मिलेंगे क्योंकि काफी महीने हो गए हैं इन्हें इस्तेमाल करते हुए। लेकिन दूसरी चिंता जो लोगों की है वो ये है कि हमने वैक्सीन ले ली लेकिन उसके बाद भी यहां पर हम केसेस देख रहे हैं कि लोगों को इंफेक्शन हो जा रहा है। ये कैसे हो सकता है? इसके पीछे दोस्तों कई रीजंस हैं। पहला रीजन है कि वैक्सीन्स इंस्टेंटली काम नहीं करती हैं, आपकी बॉडी को थोड़ा टाइम लगता है इम्यूनिटी बिल्डअप करने में। इस ग्राफ को देखिए, ये ग्राफ दिखाता है कि AstraZeneca और फाइजर वैक्सीन लेने के बाद, पहली डोज लेने के बाद कितने समय बाद कितनी इफेक्टिविटी होती है वैक्सीन की। पहले एक से दो हफ्ते में फाइजर वैक्सीन की इफेक्टिविटी सिर्फ अड़तीस परसेंट है और AstraZeneca की सत्तर परसेंट, लेकिन तीस दिन बाद ये इफेक्टिविटी चौरानवे तक टच कर जाती है AstraZeneca vaccine में और फाइजर में पचासी परसेंट पर है ये। दूसरा रीजन है कि वैक्सीन का फुल इफेक्ट मिलने के लिए आपको दोनों डोजेज लेनी पड़ती हैं वैक्सीन की। लेकिन अब आप बोलोगे कुछ ऐसे भी केसेस देखने को मिले हैं जहां पर दोनों डोजेज ली हैं वैक्सीन की और काफी लंबा समय गुजर गया लेकिन उसके बाद भी इंफेक्शन हो गया किसी को।
इसीलिए दोस्तों तीसरा रीजन है कि चाहे आप दोनों डोजेस ले लो वैक्सीन की और चाहे आप तीस दिन तक इंतजार कर लो, इसके बाद भी आपको हो सकता है कोविड नाइनटीन, क्योंकि वैक्सीन हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव नहीं है। चौरानवे, पचानवे परसेंट इनकी इफेक्टिविटी है इन सारी चीजों के बाद भी। लेकिन यहां पर एक बहुत अच्छी खबर है। अच्छी खबर यह है कि दोनों डोजेस लेने के बाद तीस दिन तक इंतजार करने के बाद आपका जो रिस्क है हॉस्पिटलाइजेशन का वो ऑलमोस्ट जीरो परसेंट है और डेथ का रिस्क ऑलमोस्ट जीरो परसेंट है। यानी वैक्सीन लेने के बाद आपको कोविड नाइनटीन हो सकता है, लेकिन इतने स्ट्रांगली हो कि आपको हॉस्पिटल में भर्ती होना पड़े या फिर आपकी डेथ हो जाए, ये नहीं होगा। इनफैक्ट कुछ एक्सपर्ट्स ने यह भी क्लेम किया है कि इन सारी वैक्सीन्स की, एस्ट्राजेनेका, फाइजर, मोडर्ना, इन सारी वैक्सीन्स की हंड्रेड परसेंट इफेक्टिविटी है आपको डेथ से बचाने में अगर आपको कोविड नाइनटीन होता है तो दोनों डोजेस लेने के बाद। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपके मन में जो भी डर होगा, डाउट्स होंगे वैक्सीन की इफेक्टिविटी और साइड इफेक्ट्स को लेकर, वो क्लियर हो गए होंगे। इस वीडियो को शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ और फ्रेंड्स के साथ, अगर उनके मन में भी ये डाउट्स हैं वैक्सीन को लेकर। अब एक तो हो गया कि चलो अब वैक्सीन हमें लेनी है, अब दूसरी प्रॉब्लम यहां पर आती है कि क्या हमें वैक्सीन वो मिल पा रही है सरकार की तरफ से। वैक्सीन की शॉर्टेज काफी देखने को मिल रही है अब देश में। इसके पीछे एक रीजन बताया जाता है कि शुरुआत में सरकार ने वैक्सीन को एक्सपोर्ट करने में ज्यादा फोकस किया कि हम वैक्सीन को बाकी देशों में बांटेंगे। सरकार इस चीज को लेकर शो ऑफ भी कर रही थी कि देखो हमने जितनी वैक्सीन देश में लोगों को दी हैं उससे ज्यादा हमने वैक्सीन को एक्सपोर्ट किया है, जो कि कोई अच्छी चीज नहीं है। क्योंकि आपको याद होगा एरोप्लेन में जब भी वो मास्क टपकता है ऊपर से, वो हमेशा कहते हैं कि पहले अपना मास्क पहनो, बाद में साइड वालों को, अपने बच्चों की चिंता करो, बाद में उन्हें मास्क पहनाओ, क्योंकि अपनी सुरक्षा यहाँ पे सबसे ज्यादा जरूरी होती है, जो कि सरकार ने नहीं करी यहाँ पर। अब इस वैक्सीन की शॉर्टेज से डील करने के लिए कई सॉल्यूशंस एक्सपर्ट्स ने सजेस्ट किए हैं, जिनमें से सबसे बड़ा सॉल्यूशन ये है कि इंडिया में बाकी वैक्सीन्स को भी अलाउ किया जाए। जो फाइजर और मोडर्ना वैक्सीन्स बाकी देशों में मिलने लग रही हैं उन्हें इंडिया में भी आने दिया जाए। महंगा पड़ेगा थोड़ा, लेकिन जिन लोगों के पास पैसे हैं वो ज्यादा पैसे देकर इन वैक्सीन्स को खरीद सकते हैं, ताकि बाकी जो लोग हैं उनके लिए ज्यादा वैक्सीन्स बची रहेंगी। सिंपल सा लॉजिक है। तो उम्मीद है सरकार बाकी वैक्सीन्स को भी देश में अलाउ करेगी और ट्रांसपेरेंट रहेगी डेटा को लेकर। बहुत बहुत धन्यवाद।